सरकार मौसम खराब रहेगा, मानसून सामान्य रहेगा, भले ये मौसम विभाग कह रहा हो, लेकिन सरकार तैयारी कुछ और ही कर रही है। el nino की भविष्यवाणी के बीच सूखे जैसी समस्या की आशंका को देखते हुए सरकार खरीफ बीज के रिजर्व को बढ़ाने की तैयारी कर रही है। इसके तहत सरकार खरीफ बीज के रिजर्व को चार फीसद तक बढ़ा सकती है। सामान्य तौर पर सरकार एक फीसद का भंडार रखती है। खरीफ बीजों के लिए इस रिजर्व को पंद्रह अगस्त के बाद वितरण किया जाएगा, पंद्रह अगस्त तक इसका वितरण नहीं होगा। सर, कैसे होगा इसका इस्तेमाल रिजर्व का?
सूखे की तैयारी शुरू हो गई और आप एक तरफ देखें कि मौसम विभाग दो तरीके की बात कर रहा है। मौसम विभाग ने अपने पहले वाला जो पूर्वानुमान था उसमें el nino की आशंका जाहिर की थी और ये कहा था कि el nino जून से सितंबर के बीच में, खासतौर से जून के दूसरे हाफ से लेकर जुलाई से सितंबर के बीच में और अगस्त सितंबर के महीनों में असर करेगा और, और मानसून कमज़ोर रहेगा, सूखे की संभावना है। उसकी उस आधार पर सरकार ने बीजों के संग्रह की तैयारी शुरू कर दी है। सरकार के पास एक व्यवस्था है जिससे सूखे के से निपटने के लिए ऐसे बीजों की का भंडार बनाया जाता है जो भंडार में, में ये बीज कम बारिश में या कम पानी में भी उगाए जा सकते हैं, खासतौर से धान के बीज हैं। खरीफ सीजन के लिए करीब छः लाख चालीस हज़ार कुंटल, कुंटल के आसपास का, आ, का भंडार बनाने की बात की गई है। ये पंद्रह अगस्त तक की बुवाई की परिस्थिति के आधार पर देखा जाएगा कि यदि 15 अगस्त तक बुवाई नहीं होती और सूखे की संभावना बनती तो ये बीज किसानों को वितरित किए जाएंगे।
दे दिए जाएंगे,
इसमें एक चीज़ महत्वपूर्ण ध्यान रखने की कि इस साल आपको मौसम और मानसून की खबर पर बहुत, पर बहुत तेज़ी से अपडेट मिलेंगे। उसकी वजह यह कि प्रति सप्ताह मानसून की दृष्टि से ना, नाजुक है। मा, मानसून सफल होगा या असफल होगा इसकी या सूखे की कितनी संभावना होगी शुभम, इसकी का पहला ठोस संकेत शायद हमारे पास 15 जून तक आ जाएगा। 15 से 16 जून तक हमें स्पष्ट हो जाएगा कि मानसून की गति कैसी है और बा, मा, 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 बारिश की स्थिति क्या रहने वाली है। और यही वजह है कि मौसम विभाग ने जुलाई का कोई पूर्वानुमान हमें नहीं बताया है, क्योंकि पंद्रह मानसून के ऑनसेट होने के बाद परिस्थिति क्या रहने वाली।
नहीं दिया।
बहरहाल सरकार ने सूखे से निपटने के लिए बीज के संकट के लिए के लिए भंडार बनाने शुरू कर दिए हैं।